सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं IREDA share के बारे में। अब ये स्टॉक सिंगल डे में फाइव परसेंट से करेक्ट हो गया और बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो इसके अंदर हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, उनको समझ नहीं आ रहा कि इसके पीछे रीज़न क्या है। कुछ लोगों को पता है, जिन लोगों को रिपोर्ट के बारे में पता है कि एक ब्रोकर की रिपोर्ट आई है, तो उस रिपोर्ट को मैं डिस्कस करने वाला हूँ और किस बेसिस पे वो रिपोर्ट में उन्होंने क्या-क्या चीज़ें कही हैं कि इस इस वजह से जो स्टॉक का प्राइस है वो माइनस फिफ्टी सिक्स परसेंट तक करेक्ट हो सकता है। तो आप लोग समझ सकते हो कि काफ़ी बड़ा ये क्लेम करा है उस ब्रोकर ने। तो उस ब्रोकर का नाम भी मैं बताने वाला हूँ अभी और क्या-क्या उनके फैक्ट्स हैं, किन बेसिस पे उन्होंने ये चीज़ें कही हैं वो भी बताता हूँ आज की इस वीडियो में, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहले IREDA share के बारे में हम जान लेते हैं कि जिन लोगों को नहीं पता उसके बारे में बता देता हूँ। तो ये स्टॉक 28 नवंबर को, अ, 2023 में लिस्ट हुआ था और देखो 48 रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक लिस्ट हुआ था और वहाँ से अगर हम देखें तो इसने कितनी बड़ी रैली दिखाई है सिर्फ एक साल के अंदर। एक साल भी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है और इसने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट देखो तो 500% का, 540% का यहाँ पे हमें इसने रिटर्न दिया है। यानी जिसने भी इसे आईपीओ से होल्ड करके रखा हो उसे काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स मिल रहे हैं यहाँ पे। पर देखो उन लोगों के लिए जिन लोगों ने ये पूरी रैली कैप्चर करी है यहाँ से लेके यहाँ तक, उनको तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उन्होंने अपनी कैपिटल ऑलरेडी फाइव एक्स कर रखी है। तो वो प्रॉफिट बुक करेंगे तो भी उनका फ़ायदा है, थोड़ा नीचे बुक करेंगे तो भी उनका फ़ायदा है और अब उनकी कैपिटल वैसे भी कंपाउंड होती रहेगी। तो अब देखने वाली चीज़ ये है कि जिन लोगों ने अभी कुछ देखो, जैसे वीकली चार्ट मैंने ओपन कर रखा है, जनवरी के बाद से जिसने भी स्टॉक में एंट्री ली होगी तो उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा हो, क्योंकि उनको अभी थोड़े से स्टेबल प्रॉफिट जब मिलने शुरू हुए तो यहाँ पे एक रिपोर्ट निकल कर आ रही है। और अगर हम ऑल टाइम हाई से देखें तो जो ब्रोकर की रिपोर्ट का कहना है कि, आ, 56% तक स्टॉक करेक्ट हो सकता है, तो देखो यहाँ पे अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट 56% अगर करेक्ट होता है तो वो कहाँ तक जाता है, मतलब 132, 130 के लेवल निकल के आ सकते हैं ब्रोकर की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, जो कि बन जाता है ये वाला जोन, जो ये वाला सपोर्ट जोन है ना यहाँ पे, वहाँ तक ये स्टॉक आ सकता है। अब जिन लोगों के पास ये स्टॉक नहीं है तो उन लोगों के लिए एक न्यूज़ काफ़ी अच्छी हो सकती है, क्योंकि अब उनको एक एंट्री पॉइंट मिल सकता है। आप समझ रहे हो, बहुत टाइम से बहुत सारे लोग इसमें एंट्री लेना चाह रहे थे बट ये स्टॉक भागे ही जा रहा था, तो वो लोग एंट्री नहीं बना पा रहे थे। तो अब जिन लोगों को फ्रेश एंट्री लेनी है तो वो इस जोन का वेट कर सकते हैं जब ये स्टॉक इस जोन पे आएगा, और अगर ब्रोकर की रिपोर्ट सही निकलती है तो हमें यहाँ किसी, यहाँ कहीं के लेवल पे यहाँ पे बाइंग देखने को मिल सकती है अच्छी वाली। तो इस सपोर्ट जोन में आप अगर जिसके पास नहीं है वो बाय करना चाहता है तो वो इस जोन के आसपास बाय कर सकता है। अब जो ये अब दिक्कत यह है कि जिन लोगों ने अभी एंट्री बनाई है ये जुलाई मंथ के अंदर, तो, तो उनको अब काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ से अब उनका, जैसे किसी ने यहाँ पे 270, 260, 280 के लेवल्स पे भी बाइंग करी है तो यहाँ से सीधा सीधा 50% का टारगेट निकल के आ रहा है, जो कि अपना इधर के आसपास का ही बनता है, 122 के आसपास का।
तो उन्हें क्या करना चाहिए, सेल कर देना चाहिए या उसे होल्ड करके रखना चाहिए। तो ये तो हम रिपोर्ट पढ़ने के बाद ही इसको समझ पाएंगे। चलते हैं सीधा रिपोर्ट की तरफ और देखते हैं कि रिपोर्ट के अंदर क्या कहा जा रहा है। तो देखो यहाँ पे हम आ जाते हैं, बिजनेस टुडे की ये रिपोर्ट है कल की, जहाँ पे IREDA का शेयर प्राइस जो है 58% डाउन साइड हमें देखने को मिल सकता है। फिलिप कैपिटल नाम का जो ब्रोकर है उन्होंने बताया कि 56%, 58% तक का हमें यहाँ पे डाउन साइड देखने को मिल सकता है IREDA के अंदर। अब ऐसा कहने का इसके पीछे रीज़न क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि Phillip Capital maintained its sell rating on the stock, यानी सेल रेटिंग उन्होंने यहाँ पे अपनी लगा दी है स्टॉक के ऊपर। और उनका कहना है कि ये जो रैली है वो पैसिव फ्लोज की वजह से हो रही है, ना कि फंडामेंटल रीजंस की वजह से। अब इसको ऐसे समझ सकते हो कि जो पैसिव फ्लो मैं आपको अभी बताता हूँ क्या होता है, पर पहले फंडामेंटल रीज़न समझते हैं। जैसे कि कोई कंपनी का जो फंडामेंटल्स होते हैं, कंपनी कितना एक्चुअल में प्रॉफिट कर रही है, कितना उनके ऑपरेशंस अच्छे से वर्क कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें, डेट कितना है कंपनी पे, ये सब कुछ फंडामेंटल के अंदर आता है। Price to earning ratio, price to book ratio. तो ब्रोकर का ऐसा कहना है कि जो ये स्टॉक के अंदर रैली आई थी वो फंडामेंटल रीज़न की वजह से नहीं आई थी, वो आई थी पैसिव फ्लोज की वजह से। यहाँ पे देखो पैसिव फ्लोज, यहाँ पे देखो पैसिव फ्लोज लिखा हुआ है। पैसिव फ्लोज क्या होता है? पैसिव फ्लोज आप ऐसे समझ लो कि जैसे स्टॉक के अंदर बहुत सारे लोग अपना पैसा डाल रहे हैं जस्ट बिकॉज वो स्टॉक एक हॉट स्टॉक है। अब देखो तो पीएसयू स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा अभी जब से इलेक्शन के रिजल्ट्स आए हैं उसके बाद से भागे ही जा रहे हैं, तो उस वजह से स्टॉक की जो रैली है वो पैसिव फ्लोज की वजह से हो रही है। लोग बस इसकी रैली देख रहे हैं और रैली देख के इसके अंदर घुस रहे हैं और उसकी वजह से जो स्टॉक का प्राइस है वो भागे जा रहा है। तो ये बिल्कुल भी एक अच्छा साइन नहीं होता, क्योंकि ये स्टॉक फिर ओवर वैल्यूड हो जाता है, ना कि किसी फंडामेंटल रीजन की वजह से उसका प्राइस इतना अच्छा हुआ है। तो ये इन्होंने यहाँ पे एक मेजर रीजन दिया है जिसकी वजह से इन्होंने सेल रेटिंग लगाई है स्टॉक के ऊपर। और इसके बाद देखो जो मैंने आपको टारगेट बताया था, जो मैंने आपको चार्ट पे टारगेट बताया था, सपोर्ट जोन जहाँ पे बन रहा था वो भी बन रहा था हमारा वन थर्टी रुपीज़ के आसपास का। अब अगर मंडे का देखें तो ये स्टॉक नाइन परसेंट अप रहा था, जहाँ पे इसने जहाँ पे इसने अपना ऑल टाइम हाई हिट किया था थ्री हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ का। अगर हम चार्ट पे देखें तो वो ये वाला यहाँ पे है, इसने ऑल टाइम हाई अपना टच करा था। तो यही थी वो पूरी रिपोर्ट जिसकी वजह से IREDA के शेयर में हमें फाइव परसेंट का करेक्शन देखने को मिला, वो भी सिंगल डे में। तो आपके क्या थॉट्स हैं स्टॉक के ऊपर, मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या आगे हमें इसमें और रैली देखने को मिल सकती है या फिर ये स्टॉक अपने इस वाले सपोर्ट जोन तक जो कि वन ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी के बीच का जो जोन है यहाँ तक आ सकता है। तो कमेंट ज़रूर करना, मैं जानना चाहूँगा कि आप लोगों के क्या थॉट्स हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।